हेलो एवरीवन, तो भाइयों आपका जो है ऑब्जेक्शन का लिंक जो एक्टिवेट हो गया है। आपको सारी चीज़ बताऊंगा किस तरह आपने ऑब्जेक्शन लगाना है और किस तरह नहीं। तो आप जो है ऑब्जेक्शन देखना बारी बारी, जो है लिंक जो एक्टिवेट हो गया ऑब्जेक्शन का। सबसे पहले देखो हमने गूगल में जाना है, गूगल में hssc जो है वो हम लिखेंगे और इसे जब मैं ओके करूँगा तो हम सीधा जो है वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे। देखो सबसे ऊपर वाली ये वेबसाइट है ना, ये hssc, इस पे हम टच करेंगे। भाई टच होने के बाद देखो hssc का जो है ये मेन वेबसाइट खुल गई और यहाँ आप देख रहे हो सबसे ऊपर भाई ये कर्सर आपका माउस दिख रहा है, inviting application for answer key category number one advertisement number चार दो हज़ार बीस। ये ऑब्जेक्शन है भाई अपने maleconstableobjectionlink के। तो मैं जैसे इसे ओपन करूंगा तो भाई ये जो आपका पोर्शन है कुछ इस तरह का जो है आपका ये जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस जो आपका निकल के आएगा ऑब्जेक्शन के टाइम, जैसे आप उसे ऑब्जेक्शन पे टच करोगे। अब मैं जाता हूँ प्रोसीड पर, ये प्रोसीड पर, ये प्रोसीड हो रहा है। अब आप देख लो, अब प्रोसीड हो गया भाई। सबसे पहले अपने नेम, अपना नेम डालना है भाई, नेम ऑफ कैंडिडेट। उसके बाद अपना रोल नंबर, जो भाई क्वेश्चन पेपर पे रोल नंबर था, एडमिट कार्ड पे रोल नंबर था maleconstableobjectionlink वाले पे, वो आप यहाँ पे रोल नंबर डाल देना। ईमेल आईडी डाल देना आपकी जो मेल आईडी है वो, यहाँ पर मोबाइल नंबर और यहाँ एडवर्टाइजमेंट नंबर, एडवर्टाइजमेंट नंबर जो थी हमारी यहाँ पर वो डालेंगे। कैटेगरी यहाँ पर कैटेगरी डालेंगे जो maleconstableobjectionlink की अपनी कैटेगरी थी। यहाँ नेम ऑफ पोस्ट, ये सब जैसे आप ओपन करोगे आपको इस कैटेगरी पे जैसे सिलेक्ट करोगे, देखो कैटेगरी भी नंबर वन आ गई। एडवर्टाइजमेंट चार दो हज़ार बीस, इस पर टच कर दो। नेम ऑफ पोस्ट यहाँ सेलेक्ट कर लेना भाई, maleconstableobjectionlink अपने आप आ जाएगा जैसे आप डालोगे। उसके बाद भाई डेट ऑफ एग्जामिनेशन आ जाएगी आपकी। तो उसके बाद टेस्ट कोड, सीरीज कोड जो ये आपको दे रखा है ना, ये सब आपने जो है इसमें फिल करने हैं। उसके बाद हम सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो है आपका जो मेन इंटरफेस में चला जाएगा ये, और वहां से आप अपने क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर वहां पर आपको बताएगा भाई hssc की की रॉन्ग है और आपका आंसर जो है, और सबकी जो इमेज है आपके पास जो ऑब्जेक्शन की, वहाँ पीडीएफ जो है उसकी बना लेना, पीडीएफ अपलोड करनी है और वहाँ से सेव कर देना। सेव करने के बाद ऐड ऐड ऑन, सेव करने के बाद अगर अगले क्वेश्चन की लगानी हो तो ऐड का नीचे ऑप्शन आएगा ऐड अनदर ऑब्जेक्शन, तो उस पर ऐड करना है। उसके बाद ऐड करने के बाद जितने भी आपके ऑब्जेक्शन है दूसरे क्वेश्चन के लगाओगे उसकी पीडीएफ अटैच करना, फिर सेव कर देना, फिर ऐड अनदर ऑब्जेक्शन वो आप करके जो है फाइनल सबमिट कर देना, तो आपका ऑब्जेक्शन जो है वो लग जाएंगे। उसके बाद आपने जो है भाई उसे बैक नहीं करना, आप उसी पेज पे रहना। अगर आपने काट दिया तो वो आपका ऑब्जेक्शन सेव हो जाएगा, फिर ऑब्जेक्शन नहीं लगेगा। एक बार में एक ही ऑब्जेक्शन लग सकता है, ये बात ध्यान रखना। तो आप सभी देख लो, ये जो है आपका ऑब्जेक्शन का लिंक जो है चालू एक्टिवेट हो गया है। आप जल्दी से जल्दी मेल कांस्टेबल के ऑब्जेक्शन है उनकी पहले पीडीएफ बनाओ, ऑब्जेक्शन की जो आपके पास प्रूफ है वही इसका आंसर ये होना चाहिए, उसकी पीडीएफ बना के जो है वो अपलोड होएगी, तो आप अपने ऑब्जेक्शन जो है वो लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। किसी भाई को कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट करके जो है वीडियो में बता देना, आपकी जो है प्रॉब्लम रिप्लाई करके मैं वो सोल्व कर दूंगा। तो भाई चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से Subscribe जरूर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you.